दोस्तों, 1 जनवरी 1982 को बड़े पर्दे पर रिलीज हुई फिल्म nadiya ke paar इतनी ज़्यादा लोकप्रिय हुई थी कि सबने इस फिल्म को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया था। इसकी कहानी romance और drama से भरपूर फिल्म थी। फिल्म में दर्शकों ने Gunja के किरदार को सबसे ज़्यादा पसंद किया था। फिल्म के हिट होने का राज Gunja का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन्होंने एकदम से industry से दूरी क्यों बना ली और यह bollywood industry से कैसे अचानक दूर हो गई? तो दोस्तों, अगर आप भी यह जानना चाहते हैं कि इन्होंने अचानक से bollywood industry से दूरी क्यों बना ली, तो बने रहे हमारे साथ वीडियो के अंत तक। फिल्म में Gunja का चुलबुला किरदार अभिनेत्री Sadhana Singh ने निभाया था। दर्शकों ने इनके इस किरदार को काफी ज्यादा पसंद किया था और इनके किरदार को इतना ज्यादा पसंद किया गया था कि इनकी पहली फिल्म से ही इन्हें काफी फेम हासिल किया था। वैसे तो साधना को कभी भी अभिनेत्री बनने का कोई शौक नहीं था और वह अभिनेत्री बनना भी नहीं चाहती थी, लेकिन एक बार यह अपनी बहन के साथ शूटिंग देखने गई थी। वहां पर सूरज बड़जात्या की नज़र इन पर पड़ी और इन्हें देखते ही उन्होंने तय कर लिया कि साधना को अपनी फिल्म में हीरोइन के लिए कास्ट करना है, जिसके बाद इन्हें फिल्म nadiya ke paar में काम करने का मौका मिला और इससे इन्होंने काफी ज्यादा लोकप्रियता हासिल की। जब इनकी फिल्म की शूटिंग खत्म हुई और जब साधना गांव जाने लगी तब वहां के सभी लोग रोने लगे। इस फिल्म के बाद अभिनेत्री निर्देशकों की पहली पसंद बन गई थी। फिर इन्हें ससुराल, तुलसी, औरत, पत्थर जैसी फिल्मों में काम करने का मौका मिला। अगर बात की जाए इनकी अचानक industry को छोड़ देने की, तो इन्होंने एक इंटरव्यू में बताया था कि यह अपने Gunja के किरदार की तरह ही और भी किरदार करना चाहती थी, लेकिन इन्हें Gunja के किरदार की तरह और किरदार नहीं मिले थे। एक टाइम ऐसा आया कि इन्हें फिल्मों के ऑफर आना ही बंद हो गए, जिसके चलते इन्होंने industry से किनारा कर लिया और यह अपने घर परिवार में व्यस्त हो गई। यह अब अपनी उम्र के चलते काफी ज्यादा बदल चुकी है और अब इन्हें देखकर कोई नहीं बता सकता कि ये वही अभिनेत्री है जिसने nadiya ke paar film में Gunja का किरदार निभाया था। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको इनकी industry छोड़ने की वजह जानकर? हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।